Hello friends, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel Ease My Investment में। फ्रेंड्स, हमने अपने चैनल पे तीन महीने पहले PSU bank privatisation को लेकर एक वीडियो डाली थी, जहां पर हमने आपको बताया था कि बैंक ऑफ महाराष्ट्र उस टाइम दस रुपये पे ट्रेड करता था। क्या आप इस शेयर को खरीद सकते हैं? ये एक काफ़ी जो है प्रबल दावेदार है प्राइवेटाइजेशन का और ये स्टॉक यहाँ से मल्टी बैगर रिटर्न दे सकता है और हमारे रिकमेंडेड लेवल से ये स्टॉक लगभग ढाई गुना के आसपास ट्रेड कर रहा है। उस वीडियो का लिंक जो ढाई तीन महीने पहले हमने अपने चैनल पे डाली थी, मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। वहां पर पीएसयू बैंक्स को लेके हमने चार पांच बैंक्स जो प्राइवेट के कैंडिडेट थे वहां पे उनका कंपैरिजन किया था और आपको बताया था कि किस तरह का रिटर्न ये शेयर आने वाले टाइम में दे सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि इंडियन ओवरसीज बैंक और बैंक ऑफ महाराष्ट्र, ये दो छोटे टिकट साइज के शेयर्स हैं जो पिछले दो दिनों में बहुत जबरदस्त रिटर्न दे चुके हैं। इनमें कितनी तेजी अभी और बची है, पूरी कैलकुलेशन, अगर ये बैंक कल को प्राइवेट होते हैं तो कितना मल्टी बैगर रिटर्न आपको मिल सकता है, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। ध्यान से इस वीडियो को एंड तक देखिए। फ्रेंड्स, बैंक ऑफ महाराष्ट्र और IOB पिछले दो ट्रेडिंग सेशन में चालीस परसेंट तक चल चुके हैं। हालांकि और शेयर्स जो न्यूज़ आई थी मीडिया में कि प्राइवेटाइज हो सकते हैं, जिसमें सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया और बैंक ऑफ इंडिया का नाम है, उन्होंने भी बहुत अच्छे रिटर्न दिए हैं, पर ये दोनों शेयर्स में एक ज़बरदस्त वॉल्यूम के साथ स्पर्ट देखने को मिला है। तो अब बड़ा क्वेश्चन आता है कि कितनी अपसाइड बची हुई है और जिन्होंने ये शेयर कल लिए हैं या पहले लिए हुए हैं हमारी रिकमेंडेशंस पे और अच्छा प्रॉफिट उनको हो रहा है, उनकी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, क्या कोई फ्रेश एंट्री का मौका भी बन रहा है या नहीं। सबसे पहले हम बात करते हैं बैंक ऑफ महाराष्ट्र की। फ्रेंड्स, ये स्टॉक हमने आपको दस रुपये पे पहले रिकमेंड किया हुआ है, उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपके लिए डाला हुआ है। लगभग उन्नीस सौ ब्रांचेज हैं और उसकी मार्केट कैपिटल पंद्रह हजार करोड़ के आसपास पहुंच गई है। पिछले दो दिनों में चालीस परसेंट का रन जो आया, लगभग तेईस परसेंट की क्लोजिंग इस शेयर ने दी है। अगर छोटे साइज के बैंकों में देखो तो इसकी एसेट क्वालिटी सबसे बढ़िया है, जहां नेट एनपीए लगभग पौने तीन परसेंट और ग्रॉस एनपीए साढ़े सात परसेंट के आसपास है। ढाई लाख करोड़ के आसपास का टोटल बिजनेस है। फ्रेंड्स, इस बैंक की जो बुक वैल्यू है वो लगभग सोलह रुपए के आसपास है और आप देखिए कि तेईस रुपए इसका अभी प्राइस चल रहा है, यानी कि लगभग डेढ़ गुना बुक वैल्यू के आसपास ये स्टॉक फिलहाल ट्रेड कर रहा है। फ्रेंड, अगर ये स्टॉक यहाँ से ये बैंक प्राइवेटाइज होता है तो उस केस में कितनी तेजी इसमें बन सकती है, इस बारे में हम आपको आगे इस वीडियो में बताएंगे। एक बार IOB को हम और देख लेते हैं। चौंतीस सौ ब्रांचेज हैं, छब्बीस हजार करोड़ के आसपास की मार्केट कैपिटल है। bank of maharashtra जहां छोटे बैंकों में सबसे स्ट्रांग बैंक है, तो IOB मिड और स्मॉल बैंक में एसेट क्वालिटी वाइज सबसे खराब बैंक कहा जा सकता है। बाईस तेईस परसेंट के आसपास एक टाइम इनका जीएनपीए पहुंच गया था। दस रुपए के आसपास की बुक वैल्यू है, ये भी लगभग डेढ़ वन पॉइंट सिक्स गुना के आसपास जो है ट्रेड कर रहा है फिलहाल। और छियानवे परसेंट के आसपास की गवर्नमेंट की होल्डिंग IOB में है और तिरानवे परसेंट bank of maharashtra में है। छोटे साइज के बैंक है, दोनों ही बैंक जो कंसोलिडेशन हुआ था पहले पीएसयू बैंकिंग का उसमें इंक्लूड नहीं करे गए थे, तब से ये बात चल रही थी कि ये जो है प्राइवेटाइजेशन के एक काफ़ी बड़े पोटेंशियल कैंडिडेट हैं। अब बात आती है ये कितनी वैल्यू इनमें बची हुई है। फ्रेंड्स, ये दोनों ही बैंक लगभग डेढ़ गुना बुक वैल्यू के आसपास ट्रेड कर रहे हैं। अगर आप प्राइवेट सेक्टर के फ्रंटलाइन बैंक्स को छोड़ दें, आईसीआईसीआई, एक्सिस, कोटक, एचडीएफसी को छोड़ दें, तो छोटे जितने भी बैंक हैं, फेडरल बैंक हो गया, कर्नाटका बैंक हो गया, सारे ही बुक वैल्यू के एक, एक या सवा गुना के आसपास हार्डली ट्रेड कर रहे हैं। तो आप कंपेयर कर सकते हैं, जबकि उनकी एसेट क्वालिटी इनसे काफ़ी बेटर है। तो उस हिसाब से आप देखिए कि यहाँ पर जो वैल्यूएशंस हैं वो इतना बढ़ने के बाद कोई बहुत अट्रैक्टिव नहीं रह गए हैं, इस बात को आप समझिए। दूसरी बात, ये जो न्यूज़ है वो राउटर्स के हवाले से आई है, स्पेकुलेशन भी हो सकता है। इतनी जल्दी डिसइन्वेस्टमेंट करना और प्राइवेटाइज करना आपने पहले भी देखा है, जितनी भी पीएसयू कंपनीज को लेके प्राइवेटाइजेशन की बात चली है, बीपीसीएल, कॉनकोर, काफ़ी चीज़ें डेफर्ड हुई है, काफ़ी टाइम लगा है और यहाँ पर भी ये टाइम लग सकता है। एसेट क्वालिटी के कंसर्न अभी भी दोनों बैंक में बने हुए हैं, तो यहाँ पर जो वैल्यूएशंस हैं वो कहीं ना कहीं धीरे धीरे स्ट्रैच हो रहे हैं। अब बात आती है नेक्स्ट स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। फ्रेंड्स, दोनों ही बैंक IOB और bank of maharashtra, अगर इन दोनों में से कोई एक पोर्टफोलियो में रखना है तो वो bank of maharashtra होगा, क्योंकि एसेट क्वालिटी वाइज वो काफी स्ट्रांग है। तेईस रुपए के आसपास चल रहा है, अभी यूफोरिया बना हुआ है, टिकट साइज छोटा है, तो दस पंद्रह परसेंट का अपसाइड और आपको इस यूफोरिया में देखने को मिल सकता है। सेम लगभग IOB पर भी एप्लीकेबल है, पर यहां से ये स्टॉक कोई पचास साठ परसेंट बढ़ जाए या डबल हो जाए, इसके चांसेस ना के बराबर हैं। इवन दो ये प्राइवेटाइज भी होते हैं तब भी कोई बहुत प्रीमियम पे इन बैंक्स की डील होगी, उसके चांसेस बहुत कम हैं। आप समझिए इस न्यूज़ के बेस पे जो मूवमेंट आना था वो आ चुका है और अपर लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। अगर कोई इसको अभी लेता है तो वहां ट्रैप होने के पूरे चांसेस हैं। अब स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, निचले लेवल से आपने लिया है, बीस तीस चालीस परसेंट का रिटर्न मिल रहा है तो आप प्रॉफिट बुक कर लीजिए, या फिर जो है मेजॉरिटी ऑफ प्रॉफिट बुक कर लीजिए। छोटी क्वांटिटी के साथ एक बार को बने रह सकते हैं, स्टॉप लॉस को ट्रेल कर सकते हैं। हो सकता है दस पंद्रह परसेंट का मूव और दिखाए, पर बहुत बड़ा अपसाइड यहाँ पर नहीं आने के चांसेस ना के बराबर हैं। वैल्यूएशन स्ट्रेच्ड और एसेट क्वालिटी के कंसर्न अभी भी बहुत ज़्यादा हैं, तो बड़े बहुत बड़े मूव के लिए इसमें फ्रेश एंट्री लेने की गलती ना करें कि कल को सर्किट खुले और आप किसी भी रेट में अफवाहों में फंस के खरीद लें कि यहाँ से भी दो तीन गुना हो जाएगा। स्टॉक बुक वैल्यू के डेढ़ गुना के आसपास आ चुके हैं और आप समझ लीजिए कि डेढ़ गुना के आसपास आज कल आज की डेट में अच्छे अच्छे बैंक नहीं ट्रेड कर रहे हैं। अगर हम फ्रंटलाइन बैंक को छोड़ दें जिनकी एसेट क्वालिटी बहुत ही मजबूत है और एनपीए लगभग एक सवा परसेंट के आसपास है, उन बैंक्स को हम छोड़ दें और ग्रोथ पोटेंशियल बहुत है उनमें, तो कोई भी बैंक को जो है इतनी वैल्यूएशंस मार्केट नहीं दे रही है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है अगर आप होल्ड करते हैं तो पार्शियली प्रॉफिट बुक करें, छोटी क्वांटिटी के साथ बने रहें और इतना भागने के बाद फ्रेश एंट्री करने की गलती ना करें। फ्रेंड्स फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इन दोनों बैंक्स को लेकर हो, feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ईज My Investment को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.